Ram Ram से गूंजने जा रहा है भारत। साल 2024 इतिहास रचने जा रहा है, सुनहरे अक्षरों में दर्ज होगा अब 22 जनवरी का दिन। जी हाँ, अब रामलला Ayodhya के Ram mandir में विराज होने जा रहे हैं। लगभग लगभग तैयारियां पर उनके प्राण प्रतिष्ठा की लगभग अंतिम चरण में है। कुछ Ram भक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। Ram क्या है, हमारे लिए क्या है, क्या भाव है हमारे लिए। लगभग 5 शताब्दियों से हिं-, हर हिंदूवासी इंतजार में था कि Ayodhya में रामलला बैठे। आज रामलला विराज होने जा रहे हैं। बस कुछ ही दिनों की बा-, बात है और बेसब्री से इंतजार हर भारतवासी है। हर भारतवासी साक्षी होगा 22 जनवरी के एक महत्वपूर्ण दिन का। Ram क्या है, हमारे लिए क्या है, क्या दिल में वो जगह बनाते हैं। बहुत से Ram भक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। कितना अच्छा लग रहा है कि अब वो दिन आने वाला है जिस, जिसका इंतजार हर किसी को था। आपसे जानेंगे सबसे पहले।
देखिए, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि पूरा विश्व आज राममय हो चुका है। 22 जनवरी का दिन, 22 जनवरी 2024 का दिन एक ऐतिहासिक दिन जो इतिहास में अमर होने वाला है।
बिल्कुल।
हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी भगवान Ram की प्राण प्रतिष्ठा वहां करने जा रहे हैं। पूरा देश का पूरा विश्व जो है, जितना सनातनी है पूरे विश्व के अंदर, सभी के सभी पूरे हर्षोल्लास के साथ इस दिन, दिन को दिवाली के रूप में मनाएंगे।
हम्म,
और हम धन्यवाद करते हैं इस सरकार का। और उन, मैं ये भी कहना चाहूंगा कि जिन लोगों ने इस Ram mandir के लिए आहुतियां दी हैं, उनकी आत्माएं भी उस दिन खुश होंगी, उनको भी एक सुकून मिलेगा कि हमारे टाइम पे नहीं, लेकिन अब Ram जो है वो पुनः Ayodhya के अंदर जो है वो विराजमान होने वाले हैं। कई वर्षों से रामलला जो है वो वहां पर जो है एक टेंट के अंदर थे, वो अस्थाई स्थान के अंदर थे। अब उनको अपना घर जो है वो फिर मिलने जा रहा है। पूरा देश भक्तिमय होगा, पूरे देश के अंदर दिवाली मनाई जाएगी और हर लोग जो है भजन गाएंगे और उनके दिलों में जो है वो Ram Ram जो है वो पूरे विश्व के अंदर जो है वो गाया जाएगा।
गाया जाएगा, Ram Ram गाया जाएगा। रामलला विराज हो रहे हैं और 15 जनवरी से ही शुरुआत हो जाएगी उनके गर्भ, गर्भगृह में जाने की। तो कितने महत्वपूर्ण दिन आने वाला है।
सबसे पहले सीताराम सभी को।
बिल्कुल।
Ram, देखिए Ram के नाम में ही कितनी मिठास है। और 500 वर्षों के बाद सनातनियों की खुशी जो है वो चरम सीमा पे है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
मैं ये कहता हूँ कि हम सौभाग्यशाली हैं, हमारी जो पीढ़ी जो चल रही है सौभाग्यशाली है।
बिल्कुल।
हमारी 25 पीढ़ियां गुजर गई, 25 करते करते, और आज हमारे पूर्वज तक तृप्त हो गए होंगे कि आज जो है वो Ram जी अपने घर में, अ, प्रति-, अ, प्रतिष्ठित हो रहे हैं।
बिल्कुल। इस बात का इंतजार कर करके कि रामलला Ayodhya में वापस, उनकी आत्माएं तृप्त हो गई।
आप बिल्कुल बिल्कुल, ये मैं समझ नहीं रहा हूं, मुझे इतनी
आप भावुक हो गए हैं, आप भावुक हो रहे हैं। आपकी भावुकता, आपकी भावुकता दिखा रही है कि कितना बेसब्री से आप इंतजार कर रहे हैं।
देखिए सोचा तक नहीं था और सोचने के, अ, लायक भी नहीं थे कि कब हमें ram mandir मिलेगा, कब हमारे अपने भगवान को उनका घर मिलेगा, है। और आज माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी की वजह से एक महापुरुष द्वारा योगी जी और मोदी जी, उनकी वजह से आज हमारे पूर्वज एक शांति की सांस लेंगे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। हम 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 अपना घर बनाते हैं और जब घर का मुहूर्त करते हैं तो हम भी भावुक हो जाता है कि हमारा अपना घर बनने जा रहा है, जिस घर में हम लोग रहेंगे, अपने परिवार के साथ रहेंगे। Ram लल्ला का घर बनने जा रहा है, आखिर क्यों ना हो आंखें भावुक। ये वो आंखें भावुक हो रही हैं जिन्होंने पांच शताब्दियों से, जिनकी पीढ़ियों ने इंतजार किया। आज आपके आने वाली पीढ़ी भी खुश होगी कि Ram लल्ला भारतवासी Ayodhya में विराज होंगे, तो हर कोई अब Ram Ram करेगा। ऐसा नहीं लग रहा कि Ram Ayodhya में नहीं, हमारे घर में बसने आ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, भारत के हर सनातनी के हृदय में Ram का वास है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है।
बिल्कुल
और उन्हीं लोगों की दुआओं से, उन्हीं लोगों की प्रार्थनाओं से आज जो ये शुभ दिन जो आने वाला है, ये समस्त संसार के लिए, भारत की हर एक जो जीव जंतु तक आज, क्योंकि कहते हैं कि Ram सेतु में एक गिलहरी ने भी अपना योगदान दिया था, एक कण ही उठाया था, लेकिन उसने अपना योगदान दिया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आज वो वनस्पतियाँ, वो जानवर जो छोटे जीव जंतु थे, आज उनके दिल में भी एक सुख शांति का आ, मान सकते हैं आपके
बात बात जब Ram, भगवान श्री Ram की हो तो आंखें भावुक हो जाती हैं। ऐसा भावुकता, ऐसा हर चेहरे पे भावुक, हर आंख भर रही है। इतनी खुशी है कि Ram लल्ला अपने घर विराज होंगे Ayodhya में।
जय श्री Ram मैम। मैं पहले तो धन्यवाद करता हूँ मोदी, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
<clears throat> तो बाकी मैं मैं जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, मैं रा, Ram जी का रूप मैं उनमें भी देखता हूँ, क्योंकि मैं मैं, मैं मेरा ये सोचना है कि मैं, दिया हुआ मैम मैं मैं मेरा ये मेरे दिल का ये अपना जो मेरा है कि चौबीस पर्सनल फीलिंग मेरा एक्सपीरियंस है, चौबीस में हम एक दिवाली नहीं मनाएंगे, दो नहीं मनाएंगे, हम तीन मनाएंगे।
क्या बात है, क्या बात है। बहुत कुछ दिया है प्रधानमंत्री ने, बहुत कुछ दिया है। पर्सनल एक्सपीरियंस बाईस
एक दीपावली हो गई और दूसरा जो बाईस जनवरी को आएगी और तीसरा जब मोदी जी फिर से प्राइम मिनिस्टर बनेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। क्या बात है, बहुत बड़ी बात कही कि इस बार साल 2024 ऐतिहासिक होगा, ऐतिहासिक पन्नों में आ रहा है, लेकिन साल 2024 में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन दिवालियां मनाने जा रहे हैं। बहुत बड़ी बात इन्होंने कही। उसके बाद भी और Ram भक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात करेंगे, क्योंकि इनकी बात सुनकर तो आंखें हमारी भी भावुक होगी कि Ram लल्ला अपने घर में विराज हो रहे हैं, जिसका इंतजार बेसब्री से था। आपसे भी बात करेंगे, युवा हैं, आपसे हमने ये सुना कि आपके परिवार वाले भी बातें करते थे कि Ram जी थे, कोविड में भी हमने रामायण देखी, तो आज ऐसा महसूस हो रहा है कि Ram हमारे घर में विराज होने आ रहे हैं।
आज Ram कन कन में है, Ram घर घर में है, Ram हर गली में है, हर मोहल्ले में है।
बिल्कुल।
हम देख रहे हैं कि छोटे छोटे युवा, छोटे छोटे बच्चे भी जय श्री Ram के नारों से गलियों में घूम रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
मैं आज सब हिंदुओं की जीत हुई है। जो हमारे बुजुर्गों ने एक सपना देखा था अपनी आंखों से कि Ram भगवान जी को हम मंदिर में विराजमान होते देखेंगे, आज वो सपना पूरा हुआ है।
बिल्कुल विराज करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल
और ऐसा लग रहा है कि बहुत खुशी है, अपना घर बनते हुए Ram जी जा रहे हैं घर में वापस, तो एक खुशी का
बिल्कुल बिल्कुल। इसमें इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कितना योगदान,
वो तो साक्षात Ram जी का ही अवतार है।
अवतार है।
तो बहुत खुशी है कि हमारे मोदी जी और योगी जी ने ये,
हम लोग अवतारों की बात करते थे, यहाँ आपने भी उनको अवतार मान लिया।
तो बहुत खुशी होती है कि हाँ, हम हिंदुओं की जीत हुई है, जि-, जिन्होंने हमारी आहुतियाँ दी हैं हमारे पूर्वजों ने।
जी बिल्कुल
तो आज वो एक कसम खाई थी कि कसम Ram की खाते हम मंदिर वहीं बनाएंगे और आज मंदिर बन चुका है।
बिल्कुल।
बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं मोदी जी का और योगी जी का, जिन्होंने ये मंदिर निर्माण।
बिल्कुल बिल्कुल, कसम Ram की खाते हैं कि घर वही बनाएंगे। आज घर भी बनने बन गया है और लगभग लगभग तैयारियां पूरी होगी, अंतिम चरण में है। और मतलब कितना भाव, मतलब भाव क्या कहता है हमारा।
जय श्री Ram. सबसे पहले तो मैं आपको ये पूरे भारतवर्ष को इस 22 अपना जो जनवरी है इसकी मुबारकबाद देना चाहता हूँ। प्रधानमंत्री मोदी जी धन्य हैं जिन्होंने आज हमारे हर एक हिंदू का सपना साकार किया है।
बिल्कुल
और मैं तमाम पूरे भारतवासियों से ये विनती करता हूँ कि आप 22 जनवरी को रा-, Ayodhya जरूर जाएं। हम तो बचपन में सुना करते थे कि Ayodhya Ayodhya का नाम सुनते थे, हमने कभी सोचा भी नहीं, सोचा भी नहीं था कि Ram मंदिर हमारे जीते होते हुए जीवन काल में बनेगा।
होते हुए जीवन काल में बने
और हम धन्य हैं और तमाम भारत का वो बच्चा बच्चा वासी वासी धन्य है जो अपनी आंखों के सामने प्रत्यक्ष Ram मंदिर बन, ए, अपना बन, बनते हुए देख, देख रहा है।
देखा, बिल्कुल
और प्राण प्रति-, ए, प्रतिष्ठा जो हो रही है वो तमाम भारतवासियों के लिए बहुत सौभाग्य की बात है।
अपने जीवन काल में प्राण प्रतिष्ठा, Ram राज्य, Ayodhya, ये सब देखना बहुत सौभाग्यशाली खुद को महसूस करें। हालांकि हम अपने किस्मत में कुछ अच्छा हो जाए, हमारे भाग्य में कुछ अच्छा हो तो, तो हम खुद को भाग्यशाली महसूस करते हैं, लेकिन भगवान का घर बना, भगवान विराज होंगे, इसमें हम खुद को एक भाग्यशाली महसूस कर रहे हैं। बेहद इनकी आंखों में वो चमक हमें दिख रही है। आपसे भी जानेंगे कितना मजा आ रहा है वो दिन, इंतजार, हम लोग इंतजार कर रहे हैं 22 जनवरी जल्दी जल्दी आए और Ram लल्ला अपने घर पे जाए।
22 जनवरी तो बहुत जल्दी आने वाली है।
ऐतिहासिक दिन,
जैसे 500 साल ऐसे गुजर गए और हमारी पीढ़ियां जिन्होंने ये कुर्बानी दी, और आप ये सोच सकते हैं एक हमारे Ram जी जो कण कण में है, कण कण में विराजमान है, जिनका नाम लिखने से पत्थर भी तैर जाते हैं, और वो भगवान हमारे एक टेंट में रह रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
बारिश हो रही है, धूप हो रही है, हमें एक धूप लगती है तो हम छाँव ढूंढते हैं, और भगवान हमारे वहाँ पे एक छोटे से टेंट में। और आज हमारा हृदय इतना बड़ा हो चुका है कि हमारा जो एक सपना था हमारे बुजुर्गों का, हमारा, हमने खुद Ram नाम के वास्ते खाली कर दो रास्ते, हमने ये नारे लगाए हुए हैं आंदोलन।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल, क्या बात है। Ram Ram के वास्ते खाली कर दो रास्ते, तो ये रास्ते Ayodhya के खाली होने जा रहे हैं। हम लोग हम लोग ने बहुत बार ऐसा महसूस किया है कि हम लोग पूजा करते हैं, अपने भाव से भगवान को याद करते हैं, लेकिन भगवान को याद करते करते हमारी आंखें नम हो जाती हैं कि लेकिन आंखें क्यों नम होती हैं, हम कुछ मांगते हैं। लेकिन आज हमारी यही सिर्फ ये मांग है कि भगवान श्री Ram जल्दी जल्दी Ayodhya में विराज हों और हम लोग वहाँ पर जाएं, सारी दुनिया वहाँ पर जाए। हालांकि हमारे देश में सनातनी धर्म के कितने लोग हैं जो तीर्थ करते हैं, जो हर जगह जाते हैं, माँ वैष्णो देवी के दरबार देश भर से लोग आते हैं, लेकिन अब Ayodhya शायद पूरा विश्व जाने वाला है, क्योंकि हर एक की अब यही चाहत है कि Ayodhya में भगवान श्री Ram का विराज हो और जल्दी जल्दी वहां पे Ram लल्ला के दर्शन करे जाए। तो जय श्री Ram से गूंज रहा है भारत, गूंजने वाला है भारत। कुछ दिनों बाद एक अलग सा इतिहास रचने वाला है। 22 जनवरी का दिन ऐतिहासिक बनने जा रहा है, जिसका साक्षी पूरा हिंदुस्तान होगा। आपसे भी बात करेंगे, कितने भावुक हो गए सारे हमारे साथ बात करते करते।
सभी यहाँ पे भावुक हैं। मैं आपको सिर्फ इतना ही बोलना चाहता हूँ, हमारे सनातन धर्म में जब सुबह उठते हैं ना, सबसे पहले बोलते हैं जय श्री Ram.
जय श्री Ram, बिल्कुल।
बस एक Ram का नाम लेने से हमारी पूरे परिवार की और हमारी आत्मा पवित्र हो जाती है, एक एनर्जी एक मिलती है।
एनर्जी मिलती है,
आप तीन बार Ram बोलिए, आपकी साउंड स्लो हो जाएगी। वो हमें सिखाते हैं कि हमने किसी से भी झगड़ा नहीं करना है, प्यार से बात करनी है और सबको साथ लेके चलना है।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
और हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने हमें पता नहीं किस जन्म के हमने जो पुण्य किए थे, जो हमें ये देखने को आज साक्षात हमारे जीवन जीवन काल में क्या पुण्य किए थे कि हमें ये सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि हम अपनी लाइफ में ये चीज़ देख रहे हैं।
हमारे जीवन हमारे जीवन काल में, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे पूर्वज, मेरे पिताजी, मेरे दादाजी आज तीनों घर पे इकट्ठे बैठ के ये चीज़ देखेंगे।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमारी तीन पीढ़ियां बैठ के साथ बैठ के ये चीज़ देखेगी। जब टेलीकास्ट होगी, जब रामायण लगती थी पुराने ज़माने में, जब कोविड के दौरान, और उससे पहले मैं सुनता था मेरे पिताजी कहते थे कि बाजार के बाजार बंद हो जाते थे, और अब तो भगवान साक्षात हमारे Ayodhya में विराजमान होने जा रहे हैं।
को, कोविड के दौरान। हम्म बिल्कुल
पूरा देश, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी ने हमें दो दो दिवाली बनाने का मौका दिया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
कण कण में है Ram, बस रहे हैं Ram, और Ram ही Ram, हर जगह Ram, Ram का नाम।
देखिए, ये Ram जी का जो ये मंदिर का जो सपना हमारा, ये सबसे पहले तो मैं उनको समर्पित करूंगा जो 4 लाख से ज़्यादा लोगों ने, जिन्होंने अपने बलिदान, अपने मतलब अपने प्राणों की आहुति दी, और उनकी आहुति की वजह से आज ये सपना हमारा सच होने जा रहा है।
जी, जी, आहुति दी,
और मैं बड़ा खुशनसीब हूँ, पूरा विश्व के जो सनातनी जो है बड़े खुशनसीब हैं कि उनके जीवन काल में भगवान Ram जो हैं वो अपने Ayodhya के अंदर, अपने घर के अंदर उनकी प्राण प्रतिष्ठा जो है वो होने जा रही है। और बच्चों के लिए सबसे बड़ी बात है कि हमारे बच्चे जो हैं वो Ram के अस्तित्व को अब जान पा रहे हैं। पहले बच्चों को Ram के बारे में पूछा जाता तो पता नहीं था, लेकिन अब बच्चों को पता लगने लगा कि भगवान Ram कौन है, भगवान Ram का अस्तित्व क्या है, हमारे जीवन काल में भगवान Ram क्या महत्व रखते हैं। ये सभी चीजें जो हैं जो बहुत जरूरी थी, जिस प्रकार से हमारी संस्कृति जो है कहीं ना कहीं खत्म होती नजर आ रही थी, लेकिन अब भगवान Ram की वजह से, इस मंदिर की वजह से आज पूरे विश्व के अंदर हमारी सनातनी का, सनातन का डंका, हमारी संस्कृति का डंका जो है पूरे विश्व के अंदर जो है वो बजने लगा। इसलिए इसके लिए मैं धन्यवाद करता हूं भारत सरकार को कि उनकी वजह से आज जो है पूरा विश्व जो है वो भारत की ओर देख रहा है।
क्या है Ram हमारे लिए, क्या मायने रखते हैं Ram हमारे लिए? अरे भगवान है। लोग कहते हैं कि भगवान को ठंड नहीं लगती, भगवान को गर्मी नहीं लगती, लेकिन हमारे एक सज्जन मित्र ने जो हमारे साथ बात की, उन्होंने कहा कि हमारे भगवान टेंट में रह रहे हैं और बोलते बोलते वो भावुक हो गए। ये हमारा भाव है भगवान के प्रति। भगवान को सर्दी लगती है, गर्मी लगती है, ये कोई नहीं जानता, लेकिन हमारा भाव क्या कहता है कि ठंड में भगवान को कंबल ओढ़ाना है, गर्मी में भगवान को पंखे की हवा भी देनी है। तो ऐसे ये हमारे भाव है कि हमने भगवान के प्रति करना क्या है। Ram है क्या?
मर्यादा का नाम Ram है।
बिल्कुल।
मर्यादा जो उन्होंने सिद्ध की, जीवन का नाम Ram है। जीवन क्या है? राममय है। इतने वर्षों बाद देखिए, कहते हैं कि किसी कार्य को हाथ में Ram काज करीबे को वातुर, देखिए ये एक चौपाई है,
बिल्कुल। बिल्कुल।
उस चौपाई को सिद्ध किया है श्रीमान नरेंद्र मोदी जी ने।
बिल्कुल।
अपने संकल्पों को लेकर भाजपा के किसी भी चुनाव में अपने मैनिफेस्टो में उन्होंने ram mandir और 370 का एक मुद्दा कभी नहीं छोड़ा।
लेकिन आपकी भावुकता ये दर्शा रही है कि भगवान श्री Ram के साथ साथ जो नरेंद्र मोदी है वो भी पूजनीय लायक बन चुके हैं।
अरे बिल्कुल, ये तो मन की बात छीन लिया आपने। मैं शायद इस बात को छोड़ देता, लेकिन आपने इस बात को पकड़ लिया। क्यों ना हो, आखिरकार उन्होंने सनातनियों के हृदय को टटोला है। आज सनातनी खुल के बात कर सकता है, अपनी आस्था की बात कर सकता है, अपने मंदिर की बात कर सकता है, अपने परिवार की बात कर सकता है, अपने अखंड भारत की बात कर सकता है, हिंदू राष्ट्र की बात कर सकता है। आप 22 जनवरी को एक बार मंदिर की में प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद अखंड भारत और हिंदू राष्ट्र की ओर हम अग्रसर होने वाले हैं। मैं इसी के साथ ही आपको ये बता दूं, बहुत जल्द गूंज जो बिल्कुल बिल्कुल इतना बुलंदी से नारा गूंजेगा जय श्री Ram का, समस्त विश्व झूमेगा इस बात।
उसकी गूंज गूंज अभी से सुनाई देना शुरू हो गई है। बिल्कुल, हम लोग शंख की ध्वनि सुनते हैं तो शंख की ध्वनि से ही हमारे अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी आती है, लेकिन अब Ram Ram का नाम जब गूंजेगा पूरे विश्व में तो तब एहसास होगा कि हम किस हिंदुस्तान में रह रहे हैं, हम किस धर्म के हैं। सनातन धर्म को जिंदा रखने का एक अहम फैसला पांच शताब्दियों के बाद इतना बड़ा निर्णय लोग आज भारतवासी साक्षी होंगे 22 जनवरी के दिन जो सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा। जय श्री राम के नारे लगाते हुए ये लोग आप देखिए किस तरीके से उत्साहित हैं 22 जनवरी के। तो 22 जनवरी का एक अहम दिन जिसका इंतजार पूरी दुनिया कर रही है, विश्व भर के लोग जो है इंतजार कर रहे हैं। तो देखिए किस तरीके से जय श्री राम के नारे लगाते हुए आज सिर्फ जम्मू नहीं बल्कि 22 जनवरी के बाद हिंदुस्तान गूंजने जा रहा है।
जय श्री राम।